हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आप सभी का हमारे YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज है 9 मई, 9 मई 2023 से जितने भी करंट अफेयर के महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आप सभी को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम। तो आज का जो हमारा मोटिवेशन कोड है, समझदार इंसान वो नहीं, समझदार इंसान वो नहीं जो ईंट का जवाब पत्थर से दे। यानी समझदार इंसान वो नहीं जो ईंट का जवाब पत्थर से दे, समझदार इंसान वह है जो उस फेंकी हुई ईंट से, जो उस फेंकी हुई ईंट से अपना आशियाना बना ले। यानी समझदार इंसान तो वह है जो उस फेंकी हुई ईंट से अपना आशियाना बना ले। तो चलते हैं अपने टॉपिक पर। आज के टॉपिक से जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने आदर्श कॉलोनी पहल लॉन्च की है? तो उड़ीसा सरकार ने जो है आदर्श कॉलोनी पहल लॉन्च की है। उड़ीसा के भुवनेश्वर में जून 2023 में इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप की मेज़बानी करेगा। यानी उड़ीसा जो भुवनेश्वर जून में इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप की मेज़बानी करेगा। बिहार के बाद उड़ीसा में पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण हुआ है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला heavy lift logistic drone launch किया है, उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में किस देश ने basic plan on ocean policy को अपनाया है? हाल ही में किस देश ने basic plan on ocean policy को अपनाया? तो जापान ने अपनाया है। जापान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश की पहली गर्भपात गोली को मंजूरी दी है। भारत और जापान के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास धर्म गार्जियन हुआ है। जापान का कॉमर्शियल लूनर लैंडर चांद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया है। यानी चून जो जापान का कॉमर्शियल लूनर लैंडर है चांद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया है। भारत जापान को पीछे छोड़कर वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना है। यानी भारत जो है जापान को पीछे छोड़कर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना है। हाल ही में किस देश के रक्षा मंत्रालय ने हिंदू देवी काली आपत्तिजनक तस्वीर ट्वीट के लिए माफ़ी मांगी? यानी किस देश के रक्षा मंत्री ने हिंदू देवी काली की आपत्तिजनक तस्वीर ट्वीट के लिए माफ़ी मांगी? तो यूक्रेन ने माफ़ी मांगी है। यूक्रेन के राष्ट्रपति 2022 लिबर्टी मेडल दिया गया है। यानी लिबर्टी मेडल जो पुरस्कार है उनको दिया गया है, लिबर्टी मेडल दिया गया है यूक्रेन के राष्ट्रपति को। क्रिप्टो करेंसी रखने के मामले में यूक्रेन शीर्ष पर रहा है। यूक्रेन के राष्ट्रपति को जॉन एफ कैनेडी पुरस्कार मिला है। Dissident human right awards, dissident human right awards 2022 Ukraine के नागरिकों ने जीता है। यूक्रेन की गणितज्ञ मैरीना बियाजेस्का ने प्रतिष्ठित फील्ड्स मेडल 2022 जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में एनजीटी ने अपशिष्ट प्रबंधन में विफलता के लिए किस राज्य पर चार हज़ार करोड़ का पर्यावरण मुआवजा लगाया है? चार हज़ार करोड़ का जो पर्यावरण मुआवजा लगाया तो वो बिहार पर लगाया है एनजीटी ने। भावे उत्सव बिहार में मनाया गया है, भावे उत्सव बिहार में मनाया गया है। बिहार इलेक्ट्रिक नॉलेज नेटवर्क से जुड़ा है। बिहार के काली मिर्च को जीआई टैग मिला है। बिहार में संबंध सबसे कम साक्षरता दर है, बिहार में सबसे कम साक्षरता दर है। राजविंदर सिंह भट्टी को बिहार के डीजीपी के रूप में नियुक्त किया गया है। राजविंदर सिंह जो भट्टी हैं उनको बिहार के डीजीपी के रूप में नियुक्त किया गया है। हाल ही में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ बन रहा है? तो ये असम में बन रहा है। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क असम में बन रहा है। असम सरकार ने कामाख्या कॉरिडोर बनाने की घोषणा की है। गुवाहाटी में बिहू के प्रदर्शन ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में हुआ है। गुलाब चंद्र कटारिया असम के राज्यपाल ने गुलाब चंद कटारिया गुलाब चंद कटारिया जो हैं उन्होंने असम के राज्यपाल की शपथ ली है। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह नियुक्त हुए हैं। असम का नया डीजी नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह नियुक्त हुए हैं। असम सरकार ने माटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। असम सरकार ने मटियाबाग जो हवा महल है उसका अधिग्रहण किया है। हाल ही में वनडे क्रिकेट में सबसे तेज पाँच हज़ार रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ये बाबर आजम बन गए हैं और ये पाकिस्तान के हैं। यानी वनडे क्रिकेट में वनडे क्रिकेट में सबसे तेज पाँच हज़ार रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं बाबर आजम। दो सौ टी ट्वेंटी में विकेट लेने वाला सबसे युवा गेंदबाज शाहीन अफरीदी बने हैं। टी ट्वेंटी में दो सौ विकेट लेने वाले गेंदबाज बने शाहीन अफरीदी बने हैं, पाकिस्तान के हैं। प्रतिष्ठित सिडनी बोर्ड ग्राउंड में सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया। सिडनी ग्राउंड में एक प्रतिष्ठित जो सचिन तेंदुलकर के गेट के सचिन तेंदुलकर नाम सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज सात हज़ार रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी के राहुल बने हैं। टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज साकिब उल हसन बने हैं। नेक्स्ट हमारा Wisden cricketers of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो एक हरमनप्रीत कौन बनी है? यानी Wisden cricketers of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर महिला कौन बनी है? तो बनी हरमनप्रीत कौर बनी है। हाल ही में पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया गया है? तो जो पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद है वो जर्मनी और संयुक्त अरब अमीरात की अध्यक्षता में किया गया है। जलवायु परिवर्तन कब हुआ था? पहली बार 2010 में हुआ था और 2023 में इसका चौदहवां संस्करण है, यानी 2023 में इसका चौदहवां संस्करण है। कोप सत्ताईस ये शर्म अल शेख जो स्थान है मिस्र में वहाँ पर हुआ था और इसमें क्लाइमेट चेंज के लिए इसमें वर्णन किया गया है। कोप फिफ्टीन ये मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ था, इसमें जैव विविधता के लिए इसको लागू किया गया है। कोप फिफ्टीन का मतलब है कोप फिफ्टीन कनाडा के मॉन्ट्रियल में मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ है और यह जैव विविधता के लिए है। कोप अट्ठाईस ये यूएई में होगा, कोप अट्ठाईस जो है यूएई में होगा। टी मल्टीप्लाई टू अवार्ड ये सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को मिला है, ये तमिलनाडु में है। कोप वन जो अभ्यास nineteen ninety five nineteen ninety five Germany यानी बर्लिन में जो शहर है जर्मनी का वहाँ पर हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट 2023 किसने जारी की है? तो U S C I R F ने जारी की है। United States Commission on International, इसकी फुल फॉर्म है United States Commission on International Religious Freedom, ये इसकी फुल फॉर्म है। आर्टिकल जो 25 है अंतःकरण की स्वतंत्रता से संबंधित है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत की क्या स्थिति है? तो भारत की 126 नंबर पर है भारत। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में एक सौ इकसठ नंबर पर है भारत और प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो है reporters without reporters without report जारी करता है। मुद्रा एवं वित्त रिपोर्ट जो है आरबीआई जारी करता है। मुद्रा एवं वित्त रिपोर्ट जो है आरबीआई जारी करता है। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति ने घरेलू नीति सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो नीरा जो टंडन है इनको घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया है। डॉक्टर मानिक शाह त्रिपुरा के सीएम है, यानी त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं मानिक शाह। यूएसए के राष्ट्रपति का कार्यकाल चार साल का होता है और इसको री इलेक्ट किया जाता है और ये ओनली दो बार री इलेक्ट हो सकते हैं, यानी ओनली दो बार री इलेक्ट हो सकते हैं और चार साल इनका कार्यकाल होता है। कॉनरेड संगमा मेघालय के सीएम है। कॉनरेड जो संगमा है मेघालय के सीएम है। नेफ्यू रियो नागालैंड के सीएम है। सुखविंदर सिंह सिक्खू हिमाचल प्रदेश के सीएम हैं। सुखविंदर सिंह सिक्खू जो हैं हिमाचल प्रदेश के सीएम हैं। हाल ही में नीरज चोपड़ा ने दोहा डायमंड लीग में कौन सा पदक जीता है? तो नीरज चोपड़ा ने जो दोहा डायमंड लीग हुई है, यानी कतर दोहा में इसका जो आयोजन हुआ है, इसमें यानी गोल्ड मेडल जीता है, यानी स्वर्ण पदक जीता है और इन्होंने यह दूसरी बार जीता है। और इन्होंने 88.67 दूर जो है 88.67 मीटर दूर भाला फेंका था। और जो दूसरे नंबर पर है उनमें से उनमें और इनमें बस पॉइंट यानी 0.4 मीटर का डिफरेंस है, जिससे इनको गोल्ड मिला है और दूसरे नंबर जो है उनको दूसरे नंबर पर उसको सिल्वर मिला है। सात मई विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया गया है सात मई को, और इस एथलेटिक्स दिवस उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार मनाया गया था। और जो 2023 में इसकी थीम रखी गई है एथलेटिक्स फॉर ऑल, यानी जो एथलेटिक्स दिवस की थीम रखी है 2022 में एथलेटिक्स फॉर ऑल इसकी थीम रखी गई है। भाला फेंक दिवस सात मई को मनाया जाता है भाला फेंक दिवस। फीफा वर्ल्ड कप 2022 कतर दोहा में इसका आयोजन हुआ है और ये जो 2022 में इसका आयोजन हुआ था ये इसका बाईसवां क्रम था। और इसमें जो विजेता टीम थी अर्जेंटीना इसकी विजेता थी और उपविजेता कौन सी टीम थी? उपविजेता फ्रांस जो इसकी उपविजेता टीम थी। तो ये थे हमारे आज के लेक्चर के क्वेश्चन। आई होप आपको हमारा आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि आने वाले हर एक लेक्चर का नोटिफिकेशन आपको समय अनुसार मिल सके। थैंक यू गाइस, जय हिंद, जय भारत।